Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। क्या आप भी अपने स्किन को ग्लोइंग एंड शाइनी बनाना चाहते हो, वो भी नेचुरल चीज़ों से, जो हमारी स्किन को हार्म ना करे? तो प्लीज़ ये वीडियो ज़रूर देखें। और ये मैं क्रीम शेयर करने जा रही हूँ, ये kesar cream है। आप घर पर ही बनाकर अपने स्किन को ग्लोइंग एंड शाइनी बना सकते हो और अपनी अनइवन स्किन टोन को ठीक कर सकते हो। इसके लिए हमें गुलाब जल लेना है, उसमें केसर को रात भर भिगो कर रखना है। और ये पतंजलि एलोवेरा जेल है, हमें येलो वाला ही एलोवेरा जेल यूज़ करना है। इसको हमें इसमें ऐड कर देना है एलोवेरा जेल। आपको जितना बनाना हो आप उतनी क्वांटिटी कर सकते हो। और उसके बाद हम लेंगे रोगन का बादाम का ऑयल। ये रोगन बादाम ऑयल है, इसको हम दो ढक्कन यूज़ करेंगे। इसमें विटामिन ई होता है, इससे हमारी स्किन बहुत ही हेल्दी होती है और ग्लोइंग शाइनी भी होती है। इसके बेनिफिट मैं आपको एंड में बताऊंगी। इसके बाद हम विटामिन ई के इवियन कैप्सूल लेंगे। ये विटामिन ई के इवियन कैप्सूल है, इसको मैंने चार इवियन कैप्सूल यूज़ करे हैं। इसको कैंची की हेल्प से कट कर देंगे और इसमें ऐड कर देना है। ये क्रीम जब आप एक बार बनाओगे और आप जब लगाओगे तो आप खुद ही अपने फेस पर इम्प्रूवमेंट देखोगे और आप फिर इस क्रीम के फ़ैन हो जाओगे और इस क्रीम को हमेशा अपने फेस पर लगाओगे। फिर आपको कोई भी क्रीम अच्छी नहीं लगेगी इस क्रीम के आगे, क्योंकि ये क्रीम बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इससे हमारी स्किन बहुत हेल्दी और ग्लोइंग एंड शाइनी हो जाती है और हमारी स्किन से जो भी प्रॉब्लम होती है, स्किन अनइवन स्किन टोन और हमारी स्किन पर अब यदि कोई पिंपल या कोई झाई वगैरह जो भी होती है वो सब दूर हो जाएगी। इसको आप लगाते रहना और आपको अच्छी लगे तो फीडबैक ज़रूर देना कि आपको कैसी लगी ये क्रीम। और इसमें मैंने चार इवियन कैप्सूल ऐड कर दिए हैं। इसके बाद हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है। मैंने ये चार इवियन कैप्सूल डाले हैं और अब इसको स्पून की हेल्प से अच्छे से मिक्स करना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद साफ कंटेनर में इसको रख के फ्रिज में स्टोर कर सकते हो।
ये क्रीम बनकर रेडी हो चुकी है और अब आपको मैं इसको अप्लाई करके बताऊंगी कि कैसे अप्लाई करना है। ये क्रीम देखने में जितनी अच्छी है उससे कहीं ज़्यादा ये हमारी स्किन के लिए बेनिफिशियल है। अब मैंने फेस को अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब इसको हम फेस पे अप्लाई करेंगे। अब इसको हम फेस पे अप्लाई करेंगे। आप देख सकते हो इसका टेक्सचर कैसा है। जब हम स्किन पे लगाएंगे तो हमारी स्किन कैसे लगेगी आप खुद ही देख सकते हो। इसको फेस पे अच्छे से अप्लाई करना है। हल्के हाथों से इस फेस पे मसाज करना है। मसाज करके फेस पे अप्लाई कर ले अच्छे से। और इसको आप जब भी फेस वॉश करो तब इसको फेस पे अप्लाई करो और रात को सोते समय फेस धो के और इसको लगाकर ही सोएं, जिससे आपकी स्किन में जल्दी रिजल्ट मिलेगा। इस क्रीम को लगाने के बेनिफिट्स ये हैं क्योंकि इसमें केसर है, केसर से हमारी स्किन का कलर लाइट होता है और एलोवेरा एलोवेरा हमारे स्किन को रिपेयरिंग का काम करता है। उसमें ऐसे प्रॉपर्टीज़ पाए जाते हैं जो हमारी स्किन को रिपेयर करते हैं। और विटामिन ई का कैप्सूल और बादाम का ऑयल, इससे हमारी स्किन के पिगमेंटेशन दूर होते हैं, डार्क सर्कल जो भी रिलेटेड प्रॉब्लम होती है वो दूर होती है। और वीडियो पसंद आया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और वीडियो फुल वॉच करने के लिए थैंक यू, बाय बाय।